Hey what's up guys, I am Neeraj Y D V और आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा मज़ेदार होने वाली because आज की वीडियो में हम फुल रिव्यू और फुल डिटेल में बात करने वाले हैं mi eleven के बारे में, Xiaomi Mi eleven के बारे में। और ये फ़ोन xiaomi की तरफ से रिसेंट फ्लैगशिप है उनका, और ये फ़ोन की प्राइस काफ़ी ज़्यादा एग्रेसिव रखी है xiaomi ने, और इंटरनेशनल मार्केट में ये लॉन्च हो गया है, इंडिया में जल्द आने वाला है। और ये वाली जानकारी मैं जो आपको देने वाला हूँ इस वीडियो में, ऐसी जानकारी आपको कोई नहीं देगा, तो देखिए वीडियो को टिल the end तक। तो without wasting your time let's create. तो गाइस सबसे पहले हम बात करते हैं डिज़ाइन की, और ये गाइस दो वेरिएंट में आता है, लेदर और ग्लास में। और गाइस इन दोनों की डिज़ाइन थोड़ी सी अलग है because जो लेदर वाला है उसके पीछे टेक्सचर, लेदर जैसा टेक्सचर दिया गया है, पर्पल कलर में काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग लगता है। और जो इसका कैमरा कटआउट है वो भी काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग लगता है। इसमें ट्राई कैमरा सेटअप आता है, उसके ऊपर हम बाद में बात करेंगे। पर जो डिज़ाइन है इसमें आपको दो मेजर चीज़ नोटिस करने में आएगी, लेदर और ग्लास में। जो लेदर वाला फ़ोन है वो eight point six M M का है और जो ग्लास वाला फ़ोन है वो eight point one M M का है, तो इनके बीच में फाइव एम एम का डिफरेंस है। और वेट में भी आपको डिफरेंस लगेगा because जो लेदर वाला है वो वन नाइन्टी सिक्स ग्राम का है और जो ग्लास वाला है वो वन नाइन्टी वन ग्राम का है। और बैक में आपको ग्लास में गोरिल्ला ग्लास का प्रोटेक्शन मिल जाएगा, और इसकी जो फ्रेम है वो एल्यूमिनियम की बनी हुई है, तो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग फीलिंग, प्रीमियम फीलिंग आपको हाथ में मिल जाएगी। और गाइस ये तो हुई इसके डिज़ाइन की बात। अब हम बात करते हैं इसके डिस्प्ले के बारे में। तो ये guys six point eight inch super AMOLED display के साथ में आता है जो फोर्टीन फोर्टी पी है। और गाइस ये एच डी आर टेन भी सपोर्ट करता है, और इसकी जो ब्राइटनेस लेवल है पिक वो है फिफ्टीन हंड्रेड निट्स, ये भी काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है। मतलब आपको डायरेक्ट सनलाइट में बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। Ninety one point eight percent screen to body ratio मिल जाता है आपको, मतलब इसके जो बेजल्स काफ़ी ज़्यादा थिन होने वाले हैं। और गाइस इसकी जो पी पी आई की बात करें तो फाइव वन फाइव मतलब पाँच सौ पंद्रह पी पी आई डेंसिटी आपको मिल जाती है, तो काफ़ी ज़्यादा शार्प डिस्प्ले आपको मिल जाएगी। और गाइस इसके कलर्स की बात करें तो आपको वन बिलियन कलर्स मिल जाएंगे इसमें। और गाइस डिस्प्ले क्वालिटी काफ़ी अमेजिंग है और व्यूअर को कोई भी अभी तक प्रॉब्लम नहीं है ये डिस्प्ले में। तो गाइस अब हम बात करते हैं परफॉर्मेंस की। तो यहाँ पर आपको latest flagship processor Snapdragon eight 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 मतलब ट्रिपल एट मिल जाता है फाइव नैनोमीटर टेक्नोलॉजी के साथ में। एंड्रॉयड टेन का सपोर्ट है और twelve point five M I U I भी आपको मिल जाती है इसमें। और guys processor ultra large core पे बना हुआ है जो आर्म कॉर्टेक्स एक्स वन पे डिज़ाइन है, तो काफ़ी ज़्यादा परफॉर्मेंस आपको अच्छा मिलेगा। एड्रीनो सिक्स सिक्सटी का आपको जी पी यू मिल जाएगा इसमें, और six generation Qualcomm A I engine मिल जाएगा। तो प्रोसेसर और जो इसका परफॉर्मेंस होने वाला है वो नेक्स्ट लेवल का होने वाला है।
और ये पहला फ़ोन है जो स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट के साथ में आ रहा है, तो काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है ये। और गाइस स्टोरेज ऑप्शन की बात करें तो आपको बेस वेरिएंट में एट जी बी रैम और one twenty eight G B storage का ऑप्शन मिल जाता है और हाई वेरिएंट में आपको two fifty six G B और ट्वेल्व जी बी का ऑप्शन मिल जाता है। तो हाई वेरिएंट आपको थोड़े से पैसे ज़्यादा मिल देना पड़ेंगे और आपको उसमें मल्टीटास्किंग और स्टोरेज काफ़ी अच्छी मिल जाती है। और स्टोरेज की बात करें तो स्टोरेज आपको U F S three point one की स्टोरेज मिल जाती है, तो काफ़ी ज़्यादा आपको राइट स्पीड रीड स्पीड काफ़ी अच्छी मिल जाएगी इसमें। और गाइस ये तो हुई स्टोरेज की बात। अब हम बात करते हैं इसके कैमरास की। तो ये गाइस आपको थ्री कैमरा सेटअप के साथ में मिलता है, जिसका प्राइमरी लेंस है वन ज़ीरो एट मेगापिक्सल और ये लार्जर सेंसर पे बना हुआ है जो Samsung Galaxy S twenty one में भी आता है सेम सेंसर, पर इसमें अपर्चर थोड़ा सा कम है। Samsung Galaxy S twenty one में आपको वन पॉइंट एट अपर्चर मिलता है, पर इसमें वन पॉइंट नाइन अपर्चर मिलता है। ओ I support करता है। और सेकंड कैमरा इसका है थर्टीन एम पी का अल्ट्रा वाइड कैमरा, जिसका अपर्चर है टू पॉइंट फोर और फाइव मेगापिक्सल का आपको माइक्रो कैमरा मिलता है। इसमें कोई टेलीफोटो कैमरा लेंस नहीं मिलता है या लेज़र फो ऑटो फोकस नहीं मिलता। इसमें डुअल टोन एल ई डी मिल जाती है। इस मोबाइल में आपको एट के वीडियो रिकॉर्डिंग का भी ऑप्शन मिल जाता है ट्वेंटी फोर और थर्टी एफ पी एस में, और टेन एटी पी में थर्टी और सिक्सटी एफ पी एस में, और सेवन ट्वेंटी पी में आप स्लो मोशन और टेन एटी पी में भी आप स्लो मोशन रिकॉर्ड कर पाओगे। और इस फ्रंट कैमरे की बात करें तो यहाँ पर आपको ट्वेंटी एम पी का सेंसर मिल जाता है जिसकी एपर्चर पता नहीं है, और ये ten eighty P thirty F P S में वीडियो रिकॉर्ड कर लेगा। इसमें फोर के का ऑप्शन नहीं मिलता फ्रंट कैमरे में। और गाइस ये तो कैमरे की बात। अब हम बात करते हैं इसके कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स के बारे में। तो गाइस इसमें आपको स्टीरियो स्पीकर का सेटअप मिल जाएगा और स्पीकर हार्मन और कार्डन के बने हुए हैं, जो लग्जरी कार्स और में आते हैं वो वाले आपको स्पीकर इस मोबाइल में मिल जाएंगे। और गाइस इसमें कोई हेडफोन जैक आपको नहीं मिलेगा। और एक्स्ट्रा फीचर्स की बात करूँ तो इसमें आपको N F C, infrared sensor, Bluetooth five point two, WiFi six और बहुत सारे फीचर्स मिल जाएंगे। सेंसर की बात करें तो सारे सेंसर मिल जाएंगे, फिंगरप्रिंट सेंसर, कंपास सेंसर और ग्रेविटी सेंसर जितने भी होते हैं सब कुछ आपको मिल जाएंगे। पर फिंगरप्रिंट सेंसर आपको अल्ट्रासोनिक नहीं ऑप्टिकल सेंसर मिलता है, तो थोड़ा सा ये स्लो या फास्ट डिपेंडिंग अपॉन यूजेस के ऊपर डिपेंड करता है। और गाइस अब हम बात करते हैं बैटरी की। और गाइस बैटरी की बात करें तो forty six hundred M H की बैटरी मिल जाती है, जो इसे मतलब हाईएस्ट बैटरी पैकेज वाला फ़ोन नहीं बनाती है, पर इसकी जो चार्जिंग स्पीड है वो काफ़ी ज़्यादा बेस्ट है। और गाइस इसमें आपको बॉक्स में चार्जर नहीं मिलता है, पर आप एक्स्ट्रा चार्जर भी इंक्लूड कर सकते हो और वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। और आपको चार्जर फिफ्टी फाइव what का मिलता है, जो इसको zero to hundred forty five minutes में कर देता है, ऐसा कंपनी क्लेम करती है। और फास्ट चार्जिंग भी ये फिफ्टी what तक सपोर्ट कर सकता है, तो चार्जिंग में आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। और इसकी जो वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ डिस्प्ले है उसमें आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम आ सकती है, क्योंकि वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ पे forty six hundred M H की बैटरी इनफ नहीं होती, five thousand six thousand M H की बैटरी इनफ होती है उनके लिए।
और गाइस एक चीज़ मैं बताना भूल गया आपको कि इसके नेगेटिव्स के बारे में, और इसके नेगेटिव्स की बात करें तो इसमें दो नेगेटिव है। फर्स्ट, इसमें I P rating बताई गई नहीं है कि इसमें I P rating का भी कोई ऑप्शन है या नहीं, ऑप्शन मतलब I P rating है या नहीं, कि वाटर और डस्ट रेजिस्टेंस ये सह सकता है कि नहीं। सेकंड, इसमें टेलीफोटो कैमरा नहीं आता है और कोई पेरिस्कोप कैमरा भी नहीं आता है, तो इसमें आपको जूम करने में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है। जूम करने में आप पिक्सल फटने का चांसेस है, पर जो वन ज़ीरो एट मेगापिक्सल का कैमरा है, मतलब एक सौ आठ मेगापिक्सल का कैमरा, वो काफ़ी अच्छी जूम कर लेता है। तो ये बात मेरे को अब मालूम चली है, तो मैंने आपको ये अलग से वीडियो बना रहा हूँ, उसमें बता रहा हूँ। और गाइस इसमें एक और प्रॉब्लम है, वो है ओवर हीट का इशू, क्योंकि ये बहुत सारे चाइना में ये लॉन्च हो गया है और चाइना के जो रिव्यू है मैंने ट्रांसलेट करके उनको पढ़ा तो उनमें लिखा हुआ था कि ये ओवर हीटिंग बहुत ज़्यादा हो रहा है इसमें, तो ओवर हीटिंग का इशू है इसमें। तो देखते हैं कि इंडियन यूट्यूबर्स क्या बोलते हैं, तो उनकी भी एक बार आप वीडियो देख लीजिएगा। और अब हम बात करते हैं इसकी प्राइसिंग पे। ये इंटरनेशनल मार्केट में प्राइस रखता है सेवन सिक्सटी नाइन डॉलर्स, मतलब करीब करीब फिफ्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज़। तो ये काफ़ी ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी मोबाइल है मेरे हिसाब से, because इतना सस्ता फ़ोन और एकदम फ्लैगशिप लेवल की परफॉर्मेंस, फ्लैगशिप लेवल का कैमरा, फ्लैगशिप लेवल की डिस्प्ले, फ्लैगशिप लेवल की बैटरी लाइफ, चार्जिंग स्पीड, सब कुछ आपको फिफ्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ मतलब इंडिया की प्राइस में, ये मैंने कन्वर्ट करी है इंटरनेशनल प्राइस से, तो काफ़ी अच्छा वैल्यू फॉर मनी ये लगता है मुझे। Samsung Galaxy S twenty one Ultra और इसका कंपैरिजन भी बहुत ज़्यादा आने वाला है, तो स्टे ट्यून। और यही थी आज की वीडियो में। गाइस वीडियो कैसी लगी हुई लाइक करके बताइए, और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिए मोटिवेशन बढ़ाने के लिए। और thanks for watching, catch you guys later, peace.